तो आज मैं आपके साथ बहुत ही छोटी सी मगर बहुत ही काम में आने वाली रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो घर में हम जब कभी भी कोई भी स्नैक्स बनाते हैं तो सबसे पहले हमें याद आती है hari chutney की, यानी green chutney की। ये परफेक्ट चटनी की रेसिपी है, आप किसी भी स्नैक्स के साथ इसे खाएँगे तो उसका स्वाद ये दुगना कर देगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो hari chutney बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ धनिया की पत्तियाँ ली हैं। धनिया की पत्तियों को मैंने अच्छे से धो लिया है और जो इनकी बड़ी डंडियाँ हैं उसे तो मैं निकाल दूंगी, लेकिन जो इनकी नरम डंडियाँ हैं मैंने इसमें ही रहने दी है, क्योंकि इससे जो है चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसी तरह से आप धनिया को जब साफ़ करें तो उनके जो नरम डंडियाँ हैं इसी में रहने दें। तो एक मिक्सी का जार लिया है, तो अब मैं इसमें डाल देती हूँ दो चम्मच मूंगफली का दाना यानी पीनट। तो मूंगफली जो है मैंने कच्ची ही ली है। मूंगफली डालने से चटनी का एक तो कलर भी अच्छा आएगा और चटनी हमारी थोड़ी सी गाढ़ी भी हो जाएगी। और अब मैंने यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्च ली है, तो आप अपने स्वाद अनुसार हरी मिर्च को मैनेज कर लें। मैं इसमें तीन हरी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ। और अब मैं इसमें डाल देती हूँ आधी चम्मच जीरा। और अब हम डालेंगे इसमें कुछ पुदीने की पत्तियाँ हैं। तो पुदीने की पत्तियाँ हमें बहुत ही कम यूज़ करना है, हमें ज़्यादा धनिया की पत्तियाँ लेनी है और थोड़ी सी पुदीने की पत्तियाँ लेंगे। और अब हम ये सारा धनिया इसमें डाल देते हैं। तो जार का ढक्कन लगा के मैं इसे एक बार अच्छे से पीस लेती हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसे एक बार अच्छे से पीस लिया है। तो मैंने इसमें आधा इंच अदरक का टुकड़ा भी यूज़ किया है, जिसे आपको बताना भूल गई हूँ मैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं नमक और साथ ही मैं इसमें दो चम्मच दही भी डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मेरा जो मिक्सी जार है थोड़ा सा छोटा है, इसलिए मैं ये सारी चीज़ें बाद में डाल रही हूँ। यदि आपका जार बड़ा है तो आप मसाले भी इसी के साथ डाल के पीस सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसे एक बार अच्छे से फिर से पीस लिया है। तो दही डालने से भी बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है और चटनी का कलर भी बिल्कुल हरा बना रहता है। और अब मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ आधा नींबू का रस। तो यदि आप दही खट्टा ले रहे हैं तो आप एक बार टेस्ट कर लीजिए, फिर आप इसमें नींबू यूज़ कीजिए। लेकिन मैंने यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश दही का यूज़ किया है। तो नींबू के जो बीज हैं उसे निकाल देते हैं हम। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल के हम इसे बिल्कुल स्मूथ पीस लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये चटनी बनकर हमारी बिल्कुल तैयार है। यदि आप इसे और पतला करना चाहते हैं तो इसमें आप और पानी ऐड कर दें। तो आप किसी भी स्नैक्स के साथ इसे सर्व करें, ये पूरे महीने ख़राब नहीं होगी। तो उम्मीद करूँगी आज की रेसिपी आपको ज़रूर।